Social amenities का क्या मतलब होता है, ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Social amenities का मतलब होता है सामाजिक सुविधाएं, यानी कि हमें समाज में रहते हुए जिन जिन सुविधाओं की ज़रूरत होती है उनको सामाजिक सुविधाएं कहते हैं। जैसे कि पार्क्स हो गए, लाइब्रेरी, कम्युनिटी सेंटर या फिर हॉस्पिटल्स वगैरह, स्कूल या और किसी चीज़ के लिए हमें जिन भी आसपास चीज़ों की ज़रूरत होती है तो उन सब चीज़ों को Social amenities कहा जाता है। यानी कि लोगों के साथ इंटरेक्ट करने के लिए, हमारी हेल्थ को इम्प्रूव करने के लिए या सामाजिक जीवन जीने के लिए जिन भी सुविधाओं की ज़रूरत होती है उन सभी सुविधाओं को Social amenities कहा जाता है। जैसे कि आप ये कह सकते हैं कि स्कूल और पार्क जैसी सामाजिक सुविधाएं बच्चों के लिए एक सुरक्षित वातावरण प्रदान करती हैं, तो आप कह सकते हैं social amenities like school and park provide a safe environment for children. या फिर अगर आप ये कहना चाहें कि हमारे समुदाय में सामाजिक सुविधाओं की कमी है जिससे निवासियों को परेशानी होती है, तो आप कह सकते हैं there is a lack of social amenities in our community causing problems for residents.
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।